इस समय हमारे साथ अयोध्या के हन्मान गड़ी के महंत राजिल दास जी है आएंग से बातचीत करते हैं असत का इंकाउंटर हो गया है प्रदेश सरकार लगतार जो है वो माफियाओं को मुठ करने की प्रदेश से बात कर रही है लगतार विपच्छी पाटिया इस अगर अगर अपराधी को किसी जाती से किसी मजब से किसी संपरदाई को जोड़ दिया जाए तो मुछको लगता है कि यह बहुत कष्ट वाली बात होती है और मुझको लगता है कि लगातार या प्रयास होना चाहिए कि जस प्रकार से उत्तरप्रदेश में सुसासन का राज है और उस राज में अपराधियों का सहीओ करना सबसे बड़ा पराधि होता है और अतिक के बेटे का इंकाउंटर अतिक का भी इंकाउंटर होना चाहिए इसलिए क्योंकि जिस प्रकार से लूट, हत्या, बलतकार, फिरोती आप समझ सकते हो कि आज अतिक को कितना तकलीफ हो रही होगी वो सबसे बड़ा पापी होता है, जिसके सामने में बेटा का मृत हो बाप के सामने में गर बेटा मारा जाए, समझ ये कि बहुत ही कष्टकारी होता है और मुझको लगता है कि विपच्छी को ततकाल इस मुद्दे से हट कर तमाम ऐसे मुद्दे हैं उस पर बहस उस पर चर्चा करना चाहिए ना कि अतिक के उपर अतिक के बेटे को पर चर्चा करना चाहिए अग्रावा साइब की जैनती है सभी दल जो है वाबा साब की जैनती मना रहे हैं ऐसे में अखले स्यादों इन दोर के दोरे पे हैं और लगातार जो है वह दली तो वूट बैंक को अपनी तरफ आकर्षित करने के लिए प्रतिमाइकान आउरड किया कुछ विवादीत नारे भी वहां लगे आज वो मत्रपदेश के दोरे पहर है ने ने देखिए वही तो अखलेश उद्दीन जी है ना जिनके सरकार में बाबा साथ भीमराव मेटकर मूर्ति तोड़े जाती थी वही तो अखलेश जी है ना कि उन सब्सक्राइब ने देखा है और बहन जी का गेस्ट हाउस कांड हर वेक्ति जानता है कौन जलाने की बाद किया किसने जलाने किसने चीरहरन किया तो यह सारा चीट जनता जानती है और मुझको लगता है हिंदू जर्मानस सरीवी जातिवादी मानसित्ता से दूर हट कर सब क करो अशा सासा सबका विकार सबके विशास के साफ है और हिंदू जर्मानस भारती जनता पाटी के साथ है और रहेगी और उत्तर प्रदेश ही नहीं है मुझको इतना रोना धोना होता कि फलानी का बेटा मार दिया गया है बुचको तकलिफ है उकाता को अपराधी है इसले मारा गया अपराधियों को अब डंड तो मिलना ही चाहिए ना उसका महममंदन नहीं होनी चाहिए इसके नाते बाबा साहब भीम राव अमबेटकर को विनम सरधानजली और बाबा साहब ने सोशित, बंचित, दवे, कुछले की आवाज बनकर और एक मूर्ति रूप में संभीधान को दिया जिस संभीधान के बलब पर देश और दुनिया में हिंदुस्तान के डंका बस्ती है जिस संभीधान के बलब पर ही ऐसे अतीक जैसे गुंडे के उपर अफायार दर्ज हुआ नहीं तो तीन-तीन साल तक हत्या करने पाद अफायार दर्ज नहीं होता था इस पर कोई सवाल कभी नहीं किया आज अफायार दर्ज को और मैं देश के सजबी प्रधान मंतरी जी को डिर सारा साधुबा देता हूं कि ऐसा मुख मंतरी उत्तर प्रदेश को आपने दिया एक आखरी सवाल की लगतार अखले स्यादो तीसरे मोर्चे की बात कर रहे हैं वो तमाम जो चेत्री दल हैं देश बर के व चालिस चोर की पाटी है और यह कुत्तों कुत्ते ऐसे भूका करते हैं बहुत जाओं जाओं किया करते हैं सेर दाहरती हो आगे बरती हो चला जाता है विपच्छी अभी तैई नहीं कर पाया कि प्रधान मंतरी कौन होगा और विपच्छी सुद रूप से अपराध में व्य लोगे ऐसे लोगों का समर्थन करोगे क्या वं सेंची समाच के देश में आप जैसी राम नहीं कर सकते बंदे मातरउं नहीं कर सकते भारत मांता की नारा नहीं लगा सकते आताम रामन। सब नहीं मना सकते उसके लिए मुसलमानों के परमिशन नेना पड़े और मुसलमानों के पैरोकारी करने वाला उन अपराधियों उन राजनितिक दलों से मेरा एक विनम्न सलाह है कि आप हिंदू के साथ खड़े हो यह नित हिंदू जिस प्रकार से चाय बेचने वाले को साथे की साजिस करते हो दम हो दम हो दम हो तो कुरान के कुरीति के बारे में बोल के दिखा दो बहत्तर टुक्रे तुम्हारे हो जाएंगे आए दिन रोज रामचित मानस के बारे में तुम ठीका टिपनी करते हो हिंदू के बारे में ठीका टिपनी करते हो अवकात हो स्वाम प्रशाद मौरिया अगर तुम्हारे अंदर जरासा भी अपने बाप के बेटे हो तो डंके की चोट पर मैं तुमको चालेंज करता हूँ कुरान के कूरीती के बारे में हलाला के बारे में बोल कर दिखा दो तुम्हारे बहत्तर टुकरे हो जाएंगे हम सहसरू है इसलिए बोलते हो अब हम भी तुमको बकसने वाले नहीं है जिस मोर पे मिलोगे उस मोर पे तुम ठोके जाओगे ये थे हमारे साथ अयोद्या के हनुमान गड़ी के महंत राजुदाज जी जिनोंने साथ तौर पर काहा है कि ऐसे जो अधर्मी हैं उनके साथ यही होना चाहिए आज असत का इंकाउंटर हुआ है तो कल अतीक हमत का इंकाउंटर होना चाहिए उत्तपदेश की सरकार लगता ज अतीक हमत के तिसरे नमर के बेटे असत का कल पुलीस के द्वारा एंकाउंटर कर दिया गया उमेज पाल हत्याकार्ण में असत मुख्य आरूपी था और काफी दिनों से पुलीस से बचकर भागता फिर रहा था इंकाउंटर के बाद सोशल मीडिया पे ये इंकाउंटर ट्रेंड कर रहा था सोशल मीडिया के इतर भी लगातार इस इंकाउंटर की बात हो रही थी उत्तरप्रदेश के मुख्यमंत्री ने सदन में ये बयान दिया था कि माफियाओं को मिट्टी में मिला देंगे ऐसे में तमाम लोग इस इंकाउंटर पे लगतार सवाल उठा रहे हैं वही सत्ता पस लगतार अपने कामों का जो है वो सरहना कर रही है अपने थप थपा रही है मुख्यमंत्री के द्वारा अधिकारियों को सावासी भी दे दी गई है ऐसे में इस मुद्धे पर लखनव की जनता कि हम साथ हैं उसे बातचीत करेंगे उससे पूछेंगए कि लखनव की जनता इस इंकाउंटर पर क्या रुख लगती है क्या उतापत दिस सच में माफिया मुक्त हो गया है या फिर जो दावी किया जाते हैं उत्तरपदे सरकार द्वारा भजने तपाटी द्वारा कि जीडों टॉलेंस की नीती पर काम करती है माफियाओं को बखसने का काम नहीं करती है कितना थफल यह हो पाया हमार साथ कुछ लोग है इसे हम बातचीत करेंगे इसे हम जा तो किस प्रकार से लखनों की जनता इस चीश को देखती है क्या है जो माफिया मुगत की बाद सरकार करें तो उसका करवाई हो रही है जो चिज मीडिया पर हाइलाइट नहीं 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 लिए पुलिस में इंकाउंटर किया अच्छी बात है मरना चाहिए तो उसको आपने मारा लेकिन एक नया पुरावारी के सिस्टाम रहता है कि आपको पहले उसको कोट में पेश करना होता है सारी चीज़ा कोट अगर पुलिस वाले ही अगर सब कुछ बन जाएगा तो वह से गलत होगा पुलिस के कहना है कि मुठ बेढ हुई भागता फिर रहा था उस पर अरieneर केश हो रहें बहुत सारे रेप हो रहें बहुत कुछ हो रहा हुँँ आथ तक उस्तुक्न पेघरभी कारवाई रहा हुभि जिसकोakat छाल दिया है ब्लान दिया और बात इसको चालने क्यों बाती कि वह शपा पाटी का भी था एक ना एक बाया योगीजी मामला चला सपा से तो अखिले स्यादुनों तो बकाईदा सदन में कहा था जब उमेशपाल की हत्ते आउई थी कि आपके सरकार में जो है वह लोगनाडर सही नहीं है समाजबाधी पाटी नहीं यह मामला उठाया था और समाजबाधी पाटी के नेता जो है वह बसपाक प्रोट बता चु यह आपका क्या नाम है मैं सरकार किस प्रकार से देखते हैं। यूपी सटीफ की इस कारवाई को देखेए यह तो कानून को आप बन कर दीजिए जो फैसला जबस टीफ को कलना है पुलिस कोहिं कलना है यह आदालत रोगिये चला यह जो आपने नाय पे ला रहें तो हर बार यह कह देते हैं मुडवेर में भाग रादा मारा गया तो क्या पुलिस वाले चूड़ी पहिंते हैं क्या करते हैं बात यहां भी है जब करून है इसके अगर आपने नाय आले बना हैं तो नाय में जो है पर उसको नाय पर छोड़िए और गुंदा है तो भाई खाएगा सजा कुँव अशने गलती जुरूबों कीुशा पहला मामला था करीबन सेक्ड़ों से असे मामले हैं जिसमें अतिक एहमद बरी हो चूका था कई गवाव जो है वह उनकर चुके थे और इसक कर भाई हुई थी बात है कारभाई कानून में आय आले में कराने वाले जब उपन नी को पार्टिस नहीं मतलब है पार्टिस गौर्ट मिंड़ों आज इंचे साथ कल वो है उत्ता परदेश जो है माफिया मुक्त हो रहा है जो सरकार दावे कर रहे हैं उसके कितनी खरी उतर रहे हैं सब्सक्राइब करने के दावे को अपने सब्सक्राइब करते हैं चोड़ मसेर भाई कल हम आपको गड़िया रहे हैं फिर आपके साथ बैट चाय पीजे यह तो सब चला करता है यह पालती आज उनके साथ है कल उनके साथ है इसका कोई वरोसा नहीं नेताओं का कोई वरोसा नहीं कल हम कुझ्दी कहां मार जाए क्या कर जाएं बेबाकी से जो है लखनो की जंता अपनी राय रही है कुछ और लोगों से हम जाना चाहेंगे कि क्या उत्तापरदेश सच मे माफियाँ कर रही है बुर्डोजर की कारवाई हो रही है अभी यह कगने मतलज उस्तित नहीं होता था और शालीज साल से कवा उपस्तित नहीं होता था सबी विवच्छी पार्टिया जो हैं इस एंकाउंटर पे सवाल उठा रही हैं वेसी का कहना है कि क्योवल एंकाउंटर की राजनीती जो है भर्चंता पार्टी कर रही है अखले स्यादों भी लगता है इसका अभिरोत करें किस प्रकार से आप देखते हैं कि राजनीत नहीं हो रही है उमेस यादव मरा था वह भी तो कि पाल मरे थे वह भी तो किसी के लड़के थे वह भी तो किसी के थे तो जैसा हो रहा है उसका भाई बावा माफिय मुक्त प्रदेश की बात कर रहे हैं और वह उस पर अपने जो बताय रास्ते पर चलने तो सब الخुरणित कर रहे हैं यह सब फली बूत कहां से हुए प्रदेश सरकार की जो कारवाई है माफियाओं को लेकर चाहिए वो बुल्डोजर की कारवाई हो कितना जो है यह दावा सही सावित है कि माफियाओं पर जो एसकंजा कसता जा रहा है करीब करीब 80 परसेंट तो कसीरा भी 20 परसेंट बाकी है वो भी हो जाए तो फिर 100 परसेंट हो गया समझ लीजे क्योंकि अभी भी कुछ माफिया जेल में बैठ के अपना चला रहे माफिया गिरी अब बताइए अतीक ने जेल से बैठे बैठे ही उनका काउंट वो करवा दिया अब तक यह देश नहीं सुधरने वाला पर देश नहीं सुधरने वाला अभी तो दो चार और जाएंगे तो समझ में आ जाएगा कि यहां बाबा का बुल्डोजर चल भी रहा है और अपना यानि इस प्रकार की पुलिसा कारवाई जो होती रहने चाहिए बिल्कुल होती र होगा ने ऐसे कैसे वह पाइदा होगा और देखिये पहले कि सरकारे थी कितना माफिया राज सक आप खड़े नहीं हो सकते थे आप कोई काम नहीं कर सकते दे गुंडा टेक्स लेने आ जाते थे आदमी कि फलाने ने ने बेजा इतना पैसा दो तो कम से कम अब यह तो नहीं स अर्थन में आगे तो फिर तो सारा सिस्टम ही खतम हो गया न तो विपक्ष्ट दूविरोध करेगी करेगी और यह सब्वन ही के तो पाले हुए लोग है तो और हम तो चाहते हैं कि वही माफिया राज खताम और जो यह लोगो की इंडस्ट्री लगाने की जो विचार है उस मिलेगा भाजपा को आने वाले लोग सभाचुनाव में इस कारवाई का अंडेट परसेंट मिलेगा इसका लाब तो इस पकार से आपने देखा कि लखनव की जनता जो है वो बेबाग तरीके से इस मुद्धेप अपने राय रख रही है और कुछ लोगों ने इस कारवाई पे सवाल भले उठाए हो लेकिन ज्यादा तर लोगों का ये मामला है कि ऐसे दुरदांद अपराधियों का ऐसा ही अंत होते रहना चाहिए उत्तपदेश की सरकार सराहनी यकारी कर रही है और लगतार माफिया मुक्त परदेश की जो बिचारधारा है जो कलपना है वो साकार होते देखी जा सकती है कैमना परसन वीजे के साथ नभीवेक शाही प्राइम टीवी लखनवू